स्वच्छता में देश में छह बार परचम लहराने के बाद इंदौर में जल्द ही सोयाबीन सीड्स पार्क बनाया जाएगा। इस सोयाबीन हब में हाई क्वालिटी के बीज तैयार होंगे, जिसका फायदा मध्य प्रदेश के किसानों को ही नहीं बल्कि देश भर के किसानों को मिलेगा। अच्छी क्वालिटी के बीज तैयार होने से प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा। इससे किसानों तो आत्मनिर्भर होंगे और देश में भी काफी फायदा होगा और प्रति हेक्टेयर उत्पादन बढ़ेगा। इंदौर के रहने वाले दंपति की चलती कार में अचानक आग लग गई। हादसे में महिला जिंदा जल गई, वहीं पति भी गंभीर रूप से झुलस गया, उसे इंदौर रेफर किया गया। हादसा रविवार दोपहर देवास के करीब महुड़ी गांव का हुआ। इंदौर के रहने वाले सुनील चौहान पत्नी राधाबाई के साथ शनिवार को सोनकच्छ के महुड़ी में रिश्तेदार से मिलने आए थे। दोनों रविवार को नैनो कार से वापस इंदौर लौट रहे थे। इसी दौरान गांव से कुछ ही दूरी पर दोपहर करीब तीन बजे कार में अचानक आग लग गई और देखते ही देखते कार में भीषण आग की लपटें निकलने लगी। इंदौर के राजेंद्र नगर में रेलवे ट्रैक पर मिले रीवा के छात्र नितेश मिश्रा की मौत के मामले में परिवार के लोग रविवार सुबह रीवा से इंदौर पहुंचे। पोस्टमार्टम के बाद वह शव को लेकर रविवार शाम थाने पहुंचे। उन्होंने नितेश की मौत को हत्या बताया। इस दौरान परिजनों व पुलिस के बीच तीखी बहस भी हुई। हालांकि परिजनों ने नितेश की हत्या के मामले में जांच का आवेदन दिया है और शव को लेकर वहां से चले गए। परिजनों को आशंका है कि नितेश की मौत के मामले में एक दोस्त की भूमिका संदिग्ध है। पांच मिनट पहले नितेश ने उससे ही बात की थी। तीन सौ करोड़ के फॉरेक्स ट्रेडिंग घोटाले में लंबे समय से फरार आरोपी अतुल और उसकी पत्नी पारुल को पुलिस रविवार देर रात मुंबई से लेकर इंदौर आई। इंदौर पुलिस ने दोनों की विधिवत गिरफ्तारी कर ली। आरोप है कि दोनों कई लोगों से धोखाधड़ी कर उनकी मूल संपत्ति भी बिकवा चुके हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की नाराजगी के बाद इंदौर पुलिस एक्शन में नजर आई। शनिवार रात भर नशे के अड्डों पर छापा मारे। लसूरिया पुलिस ने बताया बाईपास पर 10 से ज्यादा लोगों को पकड़ा। रात भर में करीब 150 केस दर्ज हुए। ग्रामीण क्षेत्रों में भी 100 से ज्यादा मामले दर्ज किए गए। आरोपित बाईपास, झलारिया और निपानिया क्षेत्र में नशाखोरी कर रहे थे। पुलिस आयुक्त हरिनारायण चारी मिश्र के मुताबिक रात भर में 150 से ज्यादा मामले दर्ज हो चुके हैं।